Hello friends, this is Jyoti. आज मैं कोई रेसिपी नहीं बना रही हूँ, बस आम का सीज़न ख़त्म होने वाला है तो आम मैं कैसे स्टोर करती हूँ जिससे आगे चल के आम की कोई भी रेसिपी हो, चाहे वो आइसक्रीम, केक, शेक, माजा या कोई भी डेजर्ट हो, किसी में भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस वीडियो में डिटेल प्रोसेस के साथ कई सारे टिप्स और ट्रिक्स बताए हैं जिसे बिना कोई प्रिजर्वेटिव के नेचुरली लंबे समय के लिए आम स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आम स्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पे अल्फांसो Mangoes का इस्तेमाल किया है। मार्केट से ख़रीदते वक्त ही आम थोड़े कच्चे ही खरीदते हैं और फिर घर में गर्म जगह पर फैलाकर पकने के लिए रख देते हैं, जिससे आम विदाउट केमिकल या किसी पाउडर के मिल जाते हैं। तो ये Mangoes बहुत ज़्यादा ना पके हुए या ज़्यादा ना कच्चे होते हुए बस सुगंधित स्वाद भरे मीठे पके हुए आम हैं। वही दूसरी ओर ये वाले आम ज़्यादा पके हुए, थोड़े नरम बने, काले दाग वाले हैं जो ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाएंगे। तो ऐसे वाले आम जल्द से जल्द इस्तेमाल कर दें या सेवन करें। इस तरह के आम स्टोर करने के लिए इस्तेमाल ना करें। तो पहले आम वॉश करने का प्रोसेस करते हैं। आम के ऊपर चिपचिपा चीक, मट्टी या डस्ट होता है तो वो क्लीन करने के लिए पहले थोड़ा नमक मिलाएं और पूरी तरह से आम डुबो तक पानी भरकर 15 मिनट के लिए रख दें। 15 मिनट बाद आम को उसी नमक वाले पानी में हल्के हाथों से रगड़ते हुए फिर से क्लीन करें और फिर और एक पानी से वॉश करें। इस तरह से सभी आम वॉश करें। अब इन्हें क्लीन नैपकिन में रखकर ड्राई करके लें। इस तरह से सभी आम क्लीन और ड्राई करें। याद रखें, स्टोर करते वक्त आम के पीसेस या पल्प में बिल्कुल पानी की मात्रा ना हो, इससे स्टोर Mangoes पीसेस या पल्प खराब हो सकता है। अब एक एक आम लेकर छिलका निकालकर पीसेस बना ले। पीसेस छोटे या बड़े अपने पसंद से बना सकते हैं। मैंने थोड़े बड़े वाले पीसेस बनाए हैं। इस तरह से मैंने लगभग 10 आम के पीसेस बना लिए हैं। आम के पीसेस बनाने का एक फ़ायदा ये होता है कि अगर आम अंदर से ख़राब हो तो देखकर निकाल सकते हैं। आम के पीसेस वाला बाउल एक साइड में रखते हुए आम का पल्प निकाल लेते हैं। आम को पहले चारों ओर से प्रेस करते हुए नरम बना ले और फिर पल्प निकाल ले। बचे हुए ये छिलके और गुठलियाँ जिनमें कई सारा पल्प बचा हुआ होता है तो वो भी कैसे यूटिलाइज़ करें वो लास्ट में देखेंगे। तो इस तरह से लगभग 10 आम का पल्प मैंने निकाल लिया है। अब स्टोर करने का प्रोसेस शुरू करते हैं। स्टोर करने के लिए मैंने जिपलॉक पाव किलो पैकिंग का इस्तेमाल किया है। पैकिंग का साइज़ अपने ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हैं।
एक ही बार में बड़ा वाला पैकिंग करके पूरा मैंगो स्टोर ना करें। अगर आपको एक टाइम में पाँच मैंगोज़ की ज़रूरत होती है तो पाँच मैंगोज़ के पीसेस का पैक बना लें, जिससे एक पैक निकाल कर डीप फ्रोज करके आप इस्तेमाल कर सके। अगर बड़ा वाला पैक बनाएंगे तो इस्तेमाल होने के बाद बचा हुआ मैंगो फिर से फ्रीज़ करेंगे तो स्टोर्ड मैंगोज़ ख़राब हो सकते हैं। मैंगोज़ के पीसेस पैक करने से पहले थोड़ा शक्कर मिलाएंगे, साथ ही पैकिंग में भी थोड़ा शक्कर डालकर पीसेस को हल्के हाथों से मिलाते हुए पीसेस पैक में भर देंगे। मैंगो के पीसेस में शक्कर मिलाने से पीसेस काले नहीं होंगे, साथ ही शक्कर प्रिजर्वेटिव का काम करता है। शक्कर बहुत ज़्यादा ना मिलाते हुए बस 10 मैंगोज़ के पीसेस के लिए 3 से 4 चम्मच शक्कर मिलाएं। इस तरह से बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा शक्कर मिलाते हुए पीसेस डाल दें और लॉक करते वक्त पैक में पूरी तरह से हवा निकाल कर लॉक करें। पैक में थोड़ी भी हवा या बबल्स ना बचने दें। इस तरह से बाकी बचे पीसेस भी पैक करके पल्प का पैकिंग करना शुरू करते हैं। पल्प पैकिंग करने से पहले पल्प में एक ही बार 3 से 4 चम्मच शक्कर मिलाकर हल्के हाथों से थोड़ा सा मिलाकर पल्प पैक में भर दें और हवा निकालते हुए जिप लॉक करें। इस तरह से पैक करने से डीप फ्रीज करते वक्त कम जगह में स्टोर कर सकते हैं। अगर पैकिंग एयर टाइट कंटेनर में करेंगे तो भी कोई बात नहीं, छोटे-छोटे कंटेनर्स में भरकर ऊपर से सील पैक करके लॉक करके डीप फ्रीज करें। इस तरह से मैंने 2 पैकिंग मैंगो पीसेस के, 2 पैकिंग mango pulp के बनाए हैं। अब इन्हें एक बड़े वाले कंटेनर में सेट करते हैं। Zip lock packing directly deep freeze भी कर सकते हैं, पर मैंने सभी पैक्स इस तरह से कंटेनर में भर दिए हैं जिससे फ्रीज़र क्लीन रहे, इजी हैंडलिंग हो और दिखने में एक परफेक्शन बनी रहे। बस मैंगो का ये कंटेनर मैंने डीप फ्रीज में रख दिया है। अब जब भी मैंगो की ज़रूरत होगी इसमें से एक पैक 2 घंटे पहले निकालकर नॉर्मल टेम्परेचर में आने पर इस्तेमाल करेंगे। बचे हुए ये छिलके और गुठलियों में पानी डालकर निचोड़ते हुए पल्प निकालें। ये स्टॉक आमरस या माजा बनाते वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बता दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।